Uttar Pradesh power corporation limited technician grade two recruitment 2022। तो दोस्तों जी हाँ, UPPCL में tg2 की जो न्यू वैकेंसीज आने वाली है 2022 में, तो दोस्तों उसका शॉर्ट नोटिस आ चुका है। तो हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि आप इसमें कब से अप्लाई कर पाएंगे और इसमें आपको कैसे अप्लाई करना होगा, आपकी Age Limit क्या होने वाली है, डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिएगी, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है और सैलरी भी इसमें आपको कितनी मिलने वाली है। तो दोस्तों ये सभी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से दी जाएगी। तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट होगी कि वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, जिससे कि आपके सभी डाउट्स क्लियर हो पाए। और हाँ, यदि आपने हमारा अभी तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो उसको भी ज्वाइन कर लीजिएगा, जिससे कि आपको उस पर लेटेस्ट जानकारी समय समय पर मिलती रहे। और हाँ, यदि आप यूट्यूब चैनल पर नए हैं या आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे कि हमारी आने वाली अगली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके, जो गवर्नमेंट जॉबों से संबंधित होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आप यहाँ पर देख पाएंगे जो UPPCL tg2 में न्यू vacancy आने वाली है वो कुछ इस प्रकार है। और हाँ, यदि आप इसकी अधिक जानकारी चाहते हैं तो इसकी वेबसाइट का लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया जाएगा, वहाँ पर से जाकर आप संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर पाएंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं UPPCL tg2 vacancy 2022 4102 post, apply online form 2022। तो ये दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं apply online UPPCL technician recruitment 2022। इसमें हम आपको बताने वाले हैं, आप यहाँ पर देख सकते हो इंपॉर्टेंट डिटेल्स की बात करते हैं, आपकी Age Limit क्या होने वाली है, qualification, salary, apply online date, last date for apply, vacancy detail, selection process, इन सभी की जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से दी जाएगी। तो आप यहाँ पर देख सकते हो जो अदर्स वैकेंसीज भी आई हुई है, RRB LP recruitment 2022, UP police recruitment 2022, सफाई कर्मी रिक्रूटमेंट 2022, यूपी टीचर vacancy 2022, इन सभी की जानकारी भी आप यहाँ पर से प्राप्त कर पाएंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हो। सबसे पहले बात करता हूँ आपकी इसमें इंपॉर्टेंट डिटेल्स के name of post technician grade two tg2 के लिए वैकेंसीज आने वाली है। टोटल वैकेंसीज की बात करते हैं, इसमें आपकी जो टोटल वैकेंसीज होने वाली है 4102 पोस्ट इसमें आपकी होने वाली है। और notification release date April first week 2022। तो दोस्तों इसी सप्ताह आपका tg2 का नोटिफिकेशन आने वाला है। एप्लीकेशन स्टार्टिंग डेट की बात करूँ तो अप्रैल सेकेंड वीक 2022 और एप्लीकेशन लास्ट डेट तो मई सेकेंड वीक 2022। क्वालिफिकेशन की बात करूँ तो 10वीं आईटीआई पास आपके पास होना चाहिए। Job location all over India के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर पाएंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं वो can apply online form, all candidates male and female दोनों इसमें अप्लाई कर पाएंगे। अब बात आती है आपकी इसमें vacancy डिटेल्स की, तो कैटेगरीज वाइज आप यहाँ पर देख सकते हैं जनरल और ओबीसी के लिए बात करें तो इसमें जनरल के लिए दो हज़ार बावन पोस्ट होगी, जबकि ओबीसी के लिए इसमें आपकी 1107 पोस्ट होगी, एससी के लिए 861 और एसटी के लिए बयासी और टोटल वैकेंसीज की बात करें तो 4102 होगी। अब बात आती है Age Limit की, तो सबसे पहले जो कैंडिडेट्स की मिनिमम Age Limit होनी चाहिए 18 ईयर्स होनी चाहिए।
एक एक दो हज़ार बाईस को। और कैंडिडेट मैक्सिमम Age Limit तो चालीस ईयर्स होनी चाहिए। एज इलेक्शन आपको गवर्नमेंट रूल के हिसाब से मिलना वाला मिलने वाला है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो इसमें आपके पास दसवीं, बारहवीं, I T I, N C V T, S C V T से किसी भी इंस्टीट्यूट और बोर्ड से आपने ये किए हुए हो। तो इसमें आपको जो ट्रेड होनी चाहिए wireman, electrician, lineman, electrical fitter, इन सभी की आपके पास डिप्लोमा होने चाहिए। अब बात आती है आपकी मिनिमम क्वालिफिकेशन मार्क्स की, तो फिर क्लास टेंथ में आपके पचास परसेंट मार्क्स के साथ पास होना चाहिए, क्लास ट्वेल्थ के साथ विद पचास परसेंट मार्क्स और आईटीआई डिप्लोमा के साथ आपके सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। जबकि बात आती है एप्लीकेशन फ़ीस की, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जनरल, ओबीसी और एक्स सर्विसमैन के लिए इसमें एक हज़ार रुपये पर कैंडिडेट फीस होने वाली है। एस सी एस टी के लिए सात सौ रुपये और अदर कैंडिडेट्स के लिए इसमें एक हज़ार रुपये पर कैंडिडेट फीस होने वाली है। UPPCL technician grade two salary की बात करें तो इसमें आपकी जो सैलरी होने वाली है सत्ताईस हज़ार रुपये से इक्यासी हज़ार छः सौ रुपये पर मंथ आपकी सैलरी होने वाली है according to pay matrix level four के तहत। जबकि रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स की बात करते हैं, वैलिड मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी आपके पास होना चाहिए अपना रजिस्ट्रेशन कराने के लिए, जिस पर आपका ओटीपी आने वाला है। Tenth twelfth marksheet and ITI diploma भी आपके पास होना चाहिए। Leaving certificate, caste certificate, a light background photo and sign आपके पास होने चाहिए। अब बात आती है आपकी सिलेक्शन प्रोसेस की, computer based test, documents verification, final selection based on final merit list. और अब बात आती है अप्लाई कैसे करते, तो सबसे पहले आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करना होगा और इसका vacancy नोटिफिकेशन डाउनलोड करना होगा और उसको सबसे पहले आपको केयरफुली रीड करना होगा। अब आपको क्या करना होगा, आपको Apply Online सेक्शन पर जाना होगा, वहाँ पर आपको ऑनलाइन करने का लिंक मिलेगा, उस पर आपको क्लिक करना होगा और वहाँ पर आपको क्या करना होगा, उसके बाद अपनी सभी डिटेल्स फिल करनी होगी और फॉर्म को सबमिट करने से पहले एक बार अपना फॉर्म ज़रूर चेक कर ले, जिससे कि आपकी कोई भी डिटेल्स गलत ना भरी गई हो। अब बात आती है आपके फीस की, तो आप अपनी fees debit card, credit card, net banking के माध्यम से भर सकते हैं। Take a print out for the further use. And important dates की बात करते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं notification date April first week, apply online date April second week and last date for apply तो मई सेकेंड वीक 2022। डायरेक्ट लिंक की बात करें तो ये सभी लिंक भी आपको दिए गए हैं, इन पर क्लिक करके आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलता है अगली वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।